Hello friends, I am Sachin Rana from Ocean International. दोस्तों उम्मीद करता हूँ सब आप अच्छे होंगे। ये टाइम है इस महामारी का, तो इसमें तो बहुत लोगों को परेशानी हुई है। दुनिया में लीजिए, इंडिया में लीजिए, कहीं भी हर जगह परेशानी है, सिर्फ उस देश को छोड़ के जहाँ पे ये शुरू हुआ था। तो दोस्तों आज का जो वीडियो रहने वाला है, आज हम बताएंगे आपको कि कौन-कौन सी फ़्लाइट शुरू हो चुकी हैं और जो अनलॉक फाइव शुरू हुआ है फर्स्ट अक्टूबर से, उसमें क्या कहा गया है फ़्लाइट्स के बारे में, कौन-कौन से एयर बबल्स हैं जिन कंट्री के साथ चल रहे हैं वो लिस्ट आप, आपको बताऊंगा आज। कौन-कौन सी कंट्रीज़ का एयर बबल एग्रीमेंट हुआ है वो मैं आपको बताऊंगा उनकी लिस्ट, और कौन-कौन से visa कैटेगरी और कौन-कौन सी कंट्रीज़ ने शुरू करी है। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहिएगा, इसमें आपको ऑलमोस्ट जो भी अपडेट्स चाहिए होंगी वो आपको मिल जाएंगी। तो दोस्तों सबसे पहले है कि फ़्लाइट्स इंटरनेशनल शुरू हुई हैं नहीं हुई हैं। तो दोस्तों जो रेगुलर फ़्लाइट्स होती हैं वो अभी तक शुरू नहीं हुई हैं। जो इसकी सिविल Aviation की अथॉरिटी होती है डीजीसीए, उन्होंने अभी होम मिनिस्ट्री के कहने पर, होम मिनिस्टर ने जो अनलॉक जारी किया है उसका पूरा ब्रीफ जारी किया है, उसमें होम मिनिस्टर ने कहा है कि अभी तक जो है इंटरनेशनल नॉर्मल फ़्लाइट जो है अभी शुरू नहीं होंगी। तो इसका जो बैन है ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक जो है अभी तक सारी फ़्लाइट्स के ऊपर बैन है। और ये जो बैन है कब तक रहेगा इसका बारे में कोई कुछ कह नहीं सकता है, बट होम मिनिस्टर ने कहा है कि ये टोटली डिपेंड करता है कि जो वायरसेस के केसेस बढ़ रहे हैं उसके हिसाब से आ, देखा जाएगा कि वो अगर कम होंगे तो ओपन करेंगे, नहीं होंगे तो आ, शायद थोड़ा लेट ओपन करेंगे। तो ये टोटली डिपेंड करता है करंट सिचुएशन के ऊपर, उस टाइम कौन सी सिचुएशन होती है। वैसे 90 परसेंट तो सब कुछ ओपन हो चुका है, अब सिर्फ International Flights बची हैं जो ओपन होने को रह गई हैं। तो उम्मीद यही है कि बहुत जल्दी है ये भी ओपन हो जाएंगी। इसके अलावा ये भी डिपेंड करता है कि अगर दूसरे देश में जहाँ पे जाना है वो देश भी फ़्लाइट्स ओपन करने के लिए एग्री होता है या नहीं होता, ये भी देखना बहुत ज़रूरी होता है। अब तो लाइफ पूरी तरह से चेंज हो गई है, किसी ने जाना भी है तो वो कंट्री देखेगी कि क्वारंटाइन होना है, रखना है, कैसे रखना है। तो जैसे आप सिंगापुर के स्टूडेंट जो जा रहे हैं, ठीक है, अभी शुरू हुआ है तो वो दो हज़ार डॉलर जो है वो क्वारंटाइन फ़ीस ले रहे हैं। मलेशिया में जो आ, आ, कोई भी एंटर कर रहा है फॉरनर, ठीक है, किसी भी वीज़े पे, तो उनको भी I think four thousand seven hundred ringgit का टोटल खर्चा पंद्रह दिनों का करना पड़ रहा है। तो ये अभी अलग अलग कंट्रीज़ नॉर्म्स और सब कुछ बता रही है कि कैसे कैसे क्या करना है। तो almost end of the this year सब कुछ नॉर्मलाइजेशन होने वाला है अकॉर्डिंग टू मी, बट मैं कुछ क्लियर नहीं कह सकता क्योंकि ये टोटली डिपेंड करता है दो देशों की गवर्नमेंट के ऊपर। तो नेक्स्ट है, इसके अलावा कौन कौन से ऑप्शन है हमारे पास जिसने फ्लाई करना है, जिसने जाना है। इंडिया ने जो है पंद्रह देशों के साथ एयर बबल एग्रीमेंट किया है, जिसमें US, UK, Canada, Dubai, Qatar, Nigeria, Maldives, Kenya, Japan, Iraq, Germany, France, Bhutan, Bahrain और अफ़गानिस्तान है।
Airlines जो है वो दोनों साइड से एयर बबल एग्रीमेंट के ऊपर काम कर रही हैं, दोनों कंट्रीज़ की। सपोज़ आप इंडिया और यूएस की है तो वो दोनों कंट्रीज़ की जो है आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ जो है वो जो भी वहाँ आना जाना चाहता है, इसके बाद जो visa होल्डर्स हैं वो आ जा रहे हैं। इसके अलावा वंदे भारत मिशन की जो Flights हैं वो तो आपको पता ही होगा, वो तो कंटिन्यूसली चल रही हैं। जो भी आ, इंडिया से बाहर जाना चाहता है वो Flights में जा सकता है, या फिर वहाँ से किसी ने आना है तो वो आ सकता है, उसमें रजिस्टर कर सकता है वंदे भारत मिशन के अंडर। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि visa जो है कंट्रीज़ ने इशू करना शुरू कर दिया है। अगर कर दिया है तो कौन से visa जो है वो शुरू किए हैं। तो इसके लिए जो ग्लोबल वी एफ एस ग्लोबल है उन्होंने अप्रॉक्सीमेट पच्चीस कंट्रीज़ का जो है वो visa रिज्यूम कर दिया है, ठीक है। तो वो टोटली डिपेंड करता है, ज़्यादातर तो ओपन जो हुआ है वो यूरोप शेंगन रीजन का कैटेगरी डी visa एप्लीकेशन, ठीक है। और इसके अलावा कुछ और स्टडी visa जो है ओपन हुआ है, परमानेंट रेजिडेंसी वाला visa ओपन हुआ है, या कोई वर्किंग visa होगा वो ओपन हुआ है, ठीक है। ये शेंगन रीजन का हुआ है। तो जर्मनी, इस्टोनिया जो है ये सी कैटेगरी के visa जो टूरिस्ट visa होते हैं उनको भी जो है वो ओपन कर दिया है। इसके अलावा यूएस ने जो है visa एप्लीकेशन लेना शुरू कर दिया है, जैसे इमरजेंसी केसेस के लिए, स्टूडेंट visa के लिए, WORK VISA के लिए, ठीक है, एच और एल क्लास के लिए। इसके अलावा जो कंट्रीज़ हैं जैसे यूके, दुबई, टर्की, डोमिनिकन रिपब्लिक, उन्होंने जो visa एप्लीकेशन शुरू की है वो सभी कैटेगरीज के लिए शुरू कर दी हैं। साउथ कोरिया, आयरलैंड जो है वो सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग स्टे visa एप्लीकेशन को जो है वो एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो ये सारी अपडेट्स हैं, ये सारी कंट्रीज़ जो हैं वो एक्सेप्ट कर रही हैं एप्लीकेशंस जो जो मैंने आपको बताया है। बाकी इस आर्टिकल का लिंक मैं जहाँ से मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, इस आर्टिकल का लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप जो है सारा आगे पढ़ लेना, ब्रीफली आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बात रही अब जो पेंडिंग Flights हैं हमारी, तो पेंडिंग Flights तभी हो पाएंगी जैसे ही ये Flights ओपन होती हैं और दूसरी कंट्री जो है वो एप्लीकेंट्स चाहे स्टूडेंट visa पे है, चाहे टूरिस्ट visa पे है, चाहे WORK VISA पे है, उसको एक्सेप्ट करना शुरू करती है। और उसकी गाइडलाइन जो है वो आगे जाके पता चलेगी। जो कंट्री, अब सपोज़ कोई मलेशिया वाला है, कोई यूके वाला है, ठीक है, मलेशिया के WORK VISA वाले काफ़ी हैं हमारे पेंडिंग, कुछ स्टूडेंट visa वाले पेंडिंग है, ठीक है। तो ये जो चल रहा है धीरे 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 सब ओपन की तरफ होता जा रहा है। तो अभी उम्मीद तो यही है कि जल्दी जल्दी सब ओपन हो जाएगा। हम भी खुद बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं क्योंकि it's around six month, more than six month I think, कि छः महीने ज़्यादा का टाइम हो चुका है। हम भी फ्री घर पे बैठे हैं, ऑफिस का रेंट चल रहा है, सारा खर्चे चल रहे हैं, तो बहुत मुश्किल है सर्वाइव करना। ये सिर्फ एक आपके साथ ही नहीं, हमारे साथ भी बहुत प्रॉब्लम्स हैं। तो बहुत लॉसेस, बहुत बड़े बड़े लॉसेस हो गए हैं, क्योंकि आपको भी पता है कि जब एक बार visa एप्लीकेशन फ़ीस जाती है तो वो रिफ़ंड नहीं होती है। कोई मेडिकल के लिए जा रहा है वो रिफ़ंड नहीं होती है।
सबका नुकसान हुआ है। इस ये कोरोना काल में हर बंदा परेशान हुआ है। सिर्फ और सिर्फ आई थिंक मेडिकल लाइन होगी एक जो कंटिन्यूसली चलती जा रही है, बाकी इसके अलावा जो सब के सब जो है कैटेगरीज बिजनेस ठप हो गए हैं। तो आपको इसके बारे में सब आइडिया है। इसके अलावा अभी जब शुरू होगा तो वैसे ही वीडियो के माध्यम से हम आपको बता देंगे। और International Flight जो है अभी थर्टी फर्स्ट तक जो है बिल्कुल क्लोज्ड हैं, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक। और बीच में अगर कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं वीडियो बना के जो है वो आपको बता दूंगा। अभी अब मुझे पूरी उम्मीद थी कि एटलीस्ट पंद्रह अक्टूबर से शुरू हो सकती है Flights, बट गवर्नमेंट ने अभी भी ओपन नहीं किया है। इसी वजह से मैं सिर्फ और सिर्फ अनलॉक का वेट कर रहा था कि अनलॉक फाइव में शायद जो है ये Flights खुल जाए। और जब मैंने न्यूज़ आर्टिकल पढ़ा तो सिर्फ उस पर ये लिखा था कि International Flights के अलावा बाकी सब कुछ ओपन हो गया है। तो मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि गवर्नमेंट ने स्कूल्स ओपन करने के लिए कह दिया तो Flights ओपन क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जो स्प्रेड होना था वो हो चुका है और उसकी जो आ, पहले पैनिक था वो पैनिक अभी नहीं रहा है। तो बाकी आप अपना आ, जो है विचार बताइए कि क्या कर, करना चाहिए, International Flights ओपन होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, सेफ़ है नहीं है। तो अगर आप इसके बारे में कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप टाइप कर सकते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत थैंक्स आपका सपोर्ट के लिए। आपकी तरफ से बहुत सपोर्ट मिलती है तो उसी वही हमारी पावर है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much.
Go, make my body go. Take our bodies higher and higher. Go, make my body go. Take our bodies higher and higher.